हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में वैसे CANDLES के बारे में बताने जा रहा हूं जो कि जनरली TRADERS को CONFUSE करता है। यहाँ पे आप नीचे में दो सेट ऑफ कैंडल देख रहे होंगे, ये दोनों आपका टू CANDLESTICK PATTERN है। सबसे पहला यहाँ पे ज़बरदस्त वेट कैंडल फॉर्म होता है। वेट कैंडल फॉर्म होने के बाद आपका न्यूट्रल डोजी कैंडल बोल सकते हैं, ये फॉर्मेशन हो गया। इसके बाद आप क्या करोगे, बाई करोगे या सेल करोगे, कुछ भी समझ में नहीं आएगा, टोटली CONFUSE होगे, क्योंकि इसके बाद मार्केट आपका अपसाइड मूव भी दिखा सकता है और डाउनसाइड मूव भी दिखा सकता है। और मोस्टली लोग यहीं पे CONFUSE होते हैं और यहीं पे गलत ट्रेड लेके TRAP हो जाते हैं, नुकसान कर बैठते हैं। तो ये सारा कैंडलस्टिक जो आपको CONFUSE करता है, यही कंफ्यूजन मैं इस वीडियो में दूर करूंगा, इसलिए आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, ताकि जब भी हम इस तरह के वीडियो आगे भी अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप उस वीडियो को मिस ना करें। इसके बाद अगर यहाँ पे ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन होता है ज़बरदस्त, उसके बाद आपका इस तरह का न्यूट्रल कैंडल का फॉर्मेशन हो गया, तो क्या इसका मतलब है? इसके बाद मार्केट नीचे जाएगा या फिर मार्केट ऊपर जाएगा, मार्केट किसी भी डायरेक्शन में जा सकता है। ये दो CANDLESTICK PATTERN हमें कोई भी क्लियर कट डायरेक्शन नहीं बताता। और जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, मोस्टली ट्रेड यहीं पे कभी सोच लेते ऊपर जाएगा, कभी सोच लेते नीचे जाएगा और गलत ट्रेड लेके मार्केट में फंस जाते हैं और अल्टीमेटली नुकसान कर बैठते हैं। यही सब सिचुएशन से आपको बचना है और इस तरह के CANDLESTICK PATTERN मैं रेगुलर बेसिस पे आपके साथ शेयर करता हूं, जो कि आपको CONFUSE करता है, जो कि आपको TRAP करता है। तो चलिए इस वीडियो में इस CANDLESTICK PATTERN को डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए, लेकिन चार्ट पे आने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा। वो जो CANDLESTICK PATTERN के बारे में मैंने डिस्कस किया था, जहाँ पे दो CANDLESTICK PATTERN था, उसका फॉर्मेशन कहाँ पे होता है? अगर वो आपको सपोर्ट लेवल के पास फॉर्मेशन होता है तो वो कुछ अलग बिहेवियर दिखाता है, रेजिस्टेंस लेवल के पास फॉर्मेशन होता है तो उसका बिहेवियर और कैरेक्टरिस्टिक्स कुछ और हो जाता है, और सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच में फॉर्म होता है तो वो कुछ और हमें इंडिकेट करता है, यानी उसका जो प्लेसमेंट है वो उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को डिफाइन करता है। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं और उस कैंडलस्टिक को आइडेंटिफाई करते हैं। अब इस कैंडलस्टिक को आप लोग अलग-अलग नाम से जान सकते हो, कुछ लोग किसी और नाम से जानते हैं, कुछ लोग किसी और के नाम से जानते हैं। तो हमारा स्टार्टिंग से ही बेसिक फंडा क्या रहा है कि हम कैंडलस्टिक के नेम पे नहीं जाएंगे, क्योंकि कैंडलस्टिक का नेम पैसा बना के नहीं देगा। आपको कैंडलस्टिक का नेम याद भी नहीं रहेगा फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ आपको उसका कैरेक्टरिस्टिक्स याद रखना है, वही आपको यहाँ पे मार्केट में पैसा बना के देगा। इसलिए हम नेम के ऊपर फोकस ही नहीं कर रहे, क्योंकि यहाँ पे हमें यूपीएससी का एग्जाम क्लियर नहीं करना, हमें ट्रेडिंग करके प्रॉफिट बनाना, जिसमें नाम से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ आपको चार्ट देखना और उसको समझना है। तो यहाँ पे मैंने पहले से सबको आइडेंटिफाई कर रखा है, इसके लिए आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा और इसको आपको मैनुअली आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। और यहाँ पे हम सबसे पहले डेली चार्ट पे आना चाहेंगे।
किसके डेली चार्ट पे आ रहे हैं? अदानी पोर्ट्स के डेली चार्ट पे यहाँ पे हम आ रहे हैं। अब इसमें हम डेली चार्ट पे क्यों आ रहे हैं? क्योंकि अगर हम इसको लोअर टाइम फ्रेम में आइडेंटिफाई करेंगे तो इसका एक्यूरेसी लेवल उतना ज़्यादा नहीं रहेगा। अगर आप कोई candlestick pattern को, ओरिजिनल बिहेवियर को सीखना चाहते हैं तो आपको डेली टाइम फ्रेम में ही आना पड़ेगा। इसलिए यहाँ पे हम अदानी पोर्ट्स के डेली टाइम फ्रेम में आए। इसको समझने के बाद आप इसको चाहो तो वन आवर तक के टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हो, वन आवर से नीचे नहीं जाना है। तो यहाँ पे हम इसको थोड़ा सा जूम करना चाहेंगे ताकि आपको ये क्लियर और अच्छे तरीके से दिख पाए, ताकि आप और अच्छे तरीके से समझ पाए। हम एक एक करके दोनों के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले हम इस वाले पोर्शन पे फोकस करते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो कैंडलस्टिक मैंने बताया था, सेम टाइप का कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन हुआ है। ये देख सकते हैं, ये आपका फर्स्ट वाला है और ये आपका सेकेंड वाला है। अब इसका फॉर्मेशन कहाँ पे हुआ है वो हमें देखना है। इससे पहले अगर हम देखें तो ये लेवल आपका क्या काम कर रहा था, रेसिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था, और आगे भी ये लेवल आपका हर्डल के रूप में काम करेगा, रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। यानी ये जो कैंडलस्टिक का PATTERN का फॉर्मेशन है वो कहाँ पे हो रहा है, इसका फॉर्मेशन हो रहा है रेसिस्टेंस लेवल के पास। और यहाँ पे सबसे पहले क्या हो रहा है, सबसे पहले ग्रीन कैंडल बन रहा है, उसके बाद न्यूट्रल आपका रेड कैंडल का फॉर्मेशन हो रहा है। यहाँ पे ध्यान देना है एक चीज कि कैंडल का कलर आपका अपोजिट होना चाहिए। ये ग्रीन है तो अगला छोटा जो आपका डोजी कैंडल का फॉर्मेशन हो रहा है या फिर न्यूट्रल कैंडल का फॉर्मेशन हो रहा है, उसका कलर जो भी हो स्लाइटली आपको रेड होना चाहिए, और अगर यहाँ पे रेड है तो आगे ग्रीन होना चाहिए। इन दोनों अपोजिट कैंडल होना चाहिए, और यहाँ पे दोनों अपोजिट कैंडल है। तो यहाँ पे ये रेजिस्टेंस लेवल के पास फॉर्म कर रहा है। तो यहाँ पे हो क्या रहा है सबसे पहले वो समझ लेते हैं, यानी कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, फिर इसके बाद करना क्या है वो भी आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए प्राइस आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ गिरा, फिर आपका यहाँ पे बायर्स एक्टिव हुआ है, प्राइस ऊपर गया, यहाँ पे बायर्स और ज़्यादा एक्टिव है, यानी यहाँ पे बायर्स ने अपना स्ट्रेंथ दिखाया। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ये आपका न्यूट्रल कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन हो गया। मतलब इस पर्टिकुलर कैंडल पे जो बायर है उनमें यहाँ पे हमें अच्छा खासा स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा है। लेकिन जैसे अगला कैंडल फॉर्म हुआ, यहाँ पे क्या हो गया, जितना स्ट्रेंथ बायर में है उतना ही स्ट्रेंथ हमें सेलर्स में भी देखने को मिल रहा है, यानी बायर्स और सेलर्स का स्ट्रेंथ बराबर हो गया। तो स्ट्रेंथ लूज कौन किया, स्ट्रेंथ लूज हुआ है बायर्स का, और स्ट्रेंथ गेन कौन किया, स्ट्रेंथ गेन किया है सेलर्स। और अल्टीमेटली कैंडल का कलर रेड है, दैट मीन्स टू क्या हुआ है, यहाँ पे जो दबदबा है वो स्लाइटली सेलर्स का दबदबा है। यानी इसके बाद अगर इस कैंडल स्टिक का लोएस्ट पॉइंट ब्रेक करके प्राइस नीचे जाता है तो क्या करेंगे, तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। आपको सारे को पॉइंट बाय पॉइंट समझना है, एक एक पॉइंट करके। अब मैं आपको पॉइंट बाय पॉइंट समझाता हूँ, एंट्री पॉइंट तक आ गए। सबसे पहले आपको देखना है कि पावर का ट्रांसफर हो रहा है कहाँ से, बायर्स से सेलर्स में, यानी बायर्स मजबूत था, उसके बाद यहाँ पे सेलर्स मजबूत होता हुआ दिखा। उसके बाद ये जो आपका न्यूट्रल कैंडल बना है इसके लो को मार्क करना है। जैसे ही प्राइस इसके लो के नीचे आए वो हमारा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट बन जाएगा, यानी यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। स्टॉप लॉस, ये दो जो कैंडल है आपका प्रीवियस वाला और ये वाला, दोनों में से जिसका भी हाई ऊपर रहे वो हमारा बन जाएगा एस एल। यहाँ पे मैं आपको और क्लीन करके बता देता हूँ। जैसे इसके लो को ब्रेक करके नीचे आया, ये बन गया हमारा एंट्री पॉइंट, जो कि आपको इजीली समझ में आ गया होगा, कोई डिफिकल्ट नहीं है। देखिए दोनों में से हाई ये वाला है, तो ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा, यानी एंट्री और एसएल मेरा क्लियर हो गया। अब टारगेट, जहां पे मोस्टली लोग CONFUSE करते हैं, तो प्रीवियस जो भी लोएस्ट पॉइंट है देख सकते हैं, एक ये है और दूसरा ये है, तो इस दोनों को आप यहाँ पे टारगेट के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला टी वन ये हो जाएगा और दूसरा टारगेट टू ये हो जाएगा, और दोनों टारगेट को इसने आसानी से हिट कर दिया, यानी दोनों टारगेट प्राइस यहाँ पे मेरा हिट हो गया और मुझे यहाँ पे अच्छा खासा रिटर्न मिला। तो टारगेट के लिए प्रीवियस सपोर्ट लेवल के पास आपको जाना पड़ेगा और वही बताएगा कि मेरा टारगेट प्राइस क्या होगा। तो तीनों यहाँ पे काफ़ी वेल डिफाइन है, एंट्री वेल डिफाइन है, स्टॉप लॉस वेल डिफाइन है और टारगेट प्राइस वेल डिफाइन है। ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझ में आया। यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं, जो यहाँ पे हमें दो एग्जाम्पल देखने को मिल रहा था। अब यहाँ पे भी अच्छा खासा ग्रीन कैंडल है, उसके बाद छोटा सा रेड कैंडल है। ये एग्जैक्ट तो नहीं है लेकिन उससे मिलता जुलता है, एग्जैक्ट हमें थोड़ा सा कम देखने को मिलता है, तो उससे मिलता जुलता भी फॉर्मेशन होगा, तो इसके बेसिस पे हम सेम तरीके से रिएक्ट करने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पे भी देखिए ये हमारा रेजिस्टेंस लेवल बना और ये कहाँ फॉर्मेशन हुआ है, वापस से ये जो फॉर्मेशन हुआ है आपका रेसिस्टेंस लेवल के पास फॉर्मेशन हुआ है। और यहाँ पे भी पावर का ट्रांसफर किसके किसके बीच में हो रहा है, बायर्स से सेलर्स में पावर का ट्रांसफर हो रहा है, यानी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हमने पहले देखा था वही यहाँ पे भी इस्तेमाल होगा। तो डायरेक्ट यहाँ पे हम एंट्री पे आते हैं क्योंकि सारा पॉइंट हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। एंट्री पॉइंट क्या होगा, ये जो छोटा कैंडल स्टिक है जैसे इसको लो को ब्रेक करके नीचे आएगा ये हमारा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट, और इस दोनों में से जो भी हाई होगा वो मेरा स्टॉप लॉस बनेगा। तो इसमें ये कैंडल का हाई ये हमारा स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा। टारगेट प्राइस की बात करें तो प्रीवियस जो भी सपोर्ट लेवल है, एक ये है तो ये मेरा बन जाएगा टी वन, और दूसरा आप इसको ले सकते हैं टी टू। तो यहाँ पे भी टी वन और टी टू यानी टारगेट वन और टारगेट टू दोनों मेरा हिट हुआ है, आसानी से देख सकते हैं, क्लियर कट है। तो कोई कंफ्यूजन है क्या? हमें दो चीज़ देखना है कि फॉर्मेशन कहाँ पे हो रहा है। अगर ये जो पैटर्न है इसका फॉर्मेशन अगर रेजिस्टेंस लेवल के पास होता है तभी इसका कोई इंपॉर्टेंस है, तभी इसके बेसिस पे हम ट्रेड लेंगे। अगर इसका फॉर्मेशन सपोर्ट लेवल के पास हो या फिर सपोर्ट रेजिस्टेंस के बीच में कहीं पे फॉर्मेशन हो, फिर हम इसके बेसिस पे ट्रेड नहीं लेंगे, फिर हम इसको अवॉइड करेंगे, फिर हम इसको इग्नोर करेंगे। समझ में आ गया? ये जो पैटर्न है इसका फॉर्मेशन कहाँ पे होना चाहिए, रेजिस्टेंस लेवल के पास होना चाहिए। उसके बाद ही हम आगे का जो क्राइटेरिया है उसको फुलफिल कराएंगे, यानी आगे का जो कंडीशन है उसको फुलफिल करवाने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास और भी एग्जाम्पल है, उसके बेसिस पे हम समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे देखिए, इसको भी थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से दिखे।
अब यहाँ पे क्या हुआ, ये आपका रेड कैंडल है, उसके बाद छोटा सा ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। ये भी एग्जैक्ट तो नहीं है लेकिन उससे मिलता जुलता, और मैंने बताया था इससे मिलता जुलता होगा, फिर भी इसके बेसिस पे हम रिएक्ट करेंगे। इससे पहले सपोर्ट लेवल देख लीजिए, यहाँ पे आपका सपोर्ट लेवल बना है, यानी ये हमारा क्या है, सपोर्ट लेवल के पास फॉर्मेशन हुआ है। तो ये जो पहला रेड और दूसरा ग्रीन, ये कहाँ बनना चाहिए, ये बनना चाहिए सपोर्ट लेवल के पास, तभी हम इसके बेसिस पे रिएक्ट करेंगे। और पहला ग्रीन दूसरा रेड रेजिस्टेंस लेवल के पास बनना चाहिए, यानी सेकेंड वाला जो ग्रीन कैंडल है वो हमें कहाँ पे दिखना चाहिए, सपोर्ट लेवल के पास, और सेकेंड वाला जो रेड कैंडल बनेगा वो हमें दिखना चाहिए रेजिस्टेंस लेवल के पास। तो यहाँ पे ये सपोर्ट लेवल के पास दिखा, तो इसके बेसिस पे हम क्या करेंगे, रिएक्ट करेंगे। और यहाँ पे क्या हो रहा है, प्राइस आपका ऊपर से नीचे गिरा, मतलब इस पार्टिकुलर रीजन में जो सेलर्स हैं उनका जो स्ट्रेंथ है वो बहुत ज़्यादा है, यानी यहाँ पे सेलर्स का स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है। और जैसे यहाँ पे आया, यहाँ पे क्या हो गया, जितना सेलर्स का स्ट्रेंथ है उतना ही स्ट्रेंथ हमें दिख रहा है किसका, उतना ही स्ट्रेंथ यहाँ पे हमें बायर्स का भी देखने को मिल रहा है। मतलब सेलर्स ने स्ट्रेंथ लूज किया और बायर्स ने स्ट्रेंथ यहाँ पे गेन किया। और ये सब कुछ कहाँ पे हो रहा है, ये सब कुछ हो रहा है सपोर्ट लेवल के पास, और सपोर्ट लेवल के पास बायर्स को ऐसे ही थोड़ा बहुत एडवांटेज मिलता है। तो क्या करेंगे, ये जो छोटा सा कैंडल है अगर इसको हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, देखिए यहाँ पे मार्क कर देते हैं, इसको हाई को जैसे ब्रेक करके ऊपर निकला, ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। और यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे। स्टॉप लॉस इस दोनों कैंडल में जो भी लोएस्ट पॉइंट होगा वो हमारा एसएल बनेगा, यानी ये लोएस्ट पॉइंट है, ये हमारा एसएल बन जाएगा। टारगेट प्राइस प्रीवियस हाई, ये हमारा टी वन और ये हमारा टी टू, दोनों टारगेट प्राइस को हिट किया। देखिए काफ़ी सिंपल तरीका है और कितनी अच्छे तरीके से यहाँ पे हम फाइंड कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा आपको मेहनत करना पड़ेगा, ये सब कुछ मैनुअली आपको फाइंड करना पड़ेगा। और पैसा बनाना आसान नहीं होता, उसके लिए मेहनत करना पड़ता है, और मेहनत से पैसा कमाते हैं वही पैसा टिकता है। तो इसलिए आपको पैसा बनाने के लिए ये सब कुछ सीखना पड़ेगा, मैनुअली आपको फाइंड करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर हम एक और एग्जाम्पल देखते हैं, सी डी एस एल के डेली चार्ट में ही आ रहे हैं। अब यहाँ पे भी देखिए सेम टाइप का कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन हो रहा है, और यहाँ पे भी ये जो कैंडल का फॉर्मेशन हो रहा है लगभग सपोर्ट लेवल के पास ही हो रहा है। यहाँ पे मैं पीछे भी आपको थोड़ा सा दिखा देना चाहूँगा। देखिए यहाँ पे सपोर्ट लेवल है, अगर हम इसके करीब लाइन ड्रॉ करते हैं देख सकते हैं ये सपोर्ट लेवल के पास ही आया। अब इसका काम खत्म है, अब इसको वापस से हम यहाँ पे ले आते हैं। अब यहाँ पे क्या हुआ, पहला रेड दूसरा ग्रीन, और ये कब हुआ, ऊपर से नीचे आ रहा, सपोर्ट लेवल के पास हुआ, मतलब यहाँ पे पावर का ट्रांसफर हुआ सेलर्स से बायर्स में, और बायर्स को यहाँ पे ऑटोमेटिक एडवांटेज मिलता है सपोर्ट लेवल के पास। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे ही जो छोटा कैंडल है उसका हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, ठीक है। उसके बाद इन दोनों में जो भी लोएस्ट पॉइंट है ये है, ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। अब यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, प्रीवियस अगर आप देखें तो उसके बेसिस पे अगर हम फाइंड करें तो एटलीस्ट हमारा ये जो 1300 है वो हमारा यहाँ पे टारगेट प्राइस के रूप में काम करेगा। और यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको रेगुलर बेसिस पे अपने वीडियो में बताते रहता हूँ कि आपको हमेशा क्या यूज करना है, हमेशा आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज करना, जो कि प्रीवियस मैंने नहीं बताया था, लेकिन आपको हर एक कॉल्स में ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल जरूर करना है। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस आपका कहाँ से कहाँ तक गया, यानी कितना परसेंट का अपसाइड मूव दिखाया वो देख लीजिए। एंट्री मेरा होगा लगभग इस लेवल के आसपास, यानी लगभग आपका 1100 के आसपास यहाँ पे हम एंट्री ले रहे हैं। और उसके बाद ये हाई कहाँ का टच किया, इस कैंडल पे अगर आप ले आए, थोड़ा सा ऊपर ले आते हैं, यानी इस कैंडल के हाई को देखें, यहाँ पे आप हाई देख सकते हो, लगभग आपका 1180 का हाई टच किया, यानी यहाँ से यहाँ तक ये लगभग आपका 80 पॉइंट का मूव दिखा है, यानी लगभग आपका 7.5% का अपसाइड मूव दिखा है। यानी कोई स्टॉक्स अगर आपका 7.5% का अपसाइड मूव दिखाएगा, उसके बाद भी अगर आप उसके नीचे आने से लॉस में चले जाते हो, मतलब है कि आप यहाँ पे बहुत बड़ा ब्लंडर कर रहे हो, बहुत बड़ा नुकसान कर रहे हो। एक बहुत बड़ा मेन चीज जो होता है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस, वो यहाँ पे आप मिस कर दे रहे हो। तो जैसे ही प्राइस आपका 1150 के ऊपर जाता है तो जो भी आपका बाइंग प्राइस है यहाँ पे आपको जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है वो 1130 पे ले आना, या फिर 1140 या फिर 1120, जिस भी प्राइस पे लाना, लेकिन बाइंग प्राइस से ऊपर ले आना। और अगर आप यहाँ पे लाएंगे तो आपको एटलीस्ट प्राइस नीचे भी आता तो 30 पॉइंट का प्रॉफिट सिक्योर हो जाएगा, और प्राइस अगर ऊपर जाता है तो और ज़्यादा प्रॉफिट इस तरीके से आपको मिलता हुआ दिखेगा। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस इस्तेमाल करेंगे तो कभी-कभी प्रॉफिट आपका छोटा सा मिल सकता है, कभी-कभी सिर्फ आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट करके प्राइस ऊपर जाएगा, लेकिन ये जो हैबिट है, ये हैबिट आपको लॉस को अवॉइड करके दे रहा है, यानी आने वाले टाइम में जो बड़ा लॉस हो सकता है उसको अवॉइड कर दे रहा। प्रॉफिट छोटा या बड़ा हो, हम धीरे धीरे करके अपना प्रॉफिट इंक्रीज कर लेंगे, लेकिन फोकस करना लॉस को अवॉइड करने पे। और ये कैसे आएगा, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस वाला जो हैबिट है उससे आएगा। तो उम्मीद करते हैं ये जो कॉन्सेप्ट है, यानी जो मैंने आपको बताया कि वो CANDLES जो कि आपको CONFUSE करता वो समझ में आ गया होगा, और इन सब का इंपॉर्टेंस कब है और कब इसके बेसिस पे ट्रेड लेंगे वो भी आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। और ये जो दो CANDLESTICK PATTERN है इसका इंपॉर्टेंस कब होगा, इसका इंपॉर्टेंस तभी होगा जब ये आपका सपोर्ट लेवल के पास बनेगा।
अगर ये आपका ऊपर में रेजिस्टेंस लेवल के पास फॉर्म होता है तो इसके बेसिस पे ट्रेड नहीं लेंगे, या फिर इसके बीच में ही फॉर्म होता है तो इसके बेसिस पे ट्रेड नहीं लेंगे। ये जो कैंडल फॉर्म हुआ है, ये जो पैटर्न है, इसका इंपॉर्टेंस सपोर्ट लेवल के पास है और इसका जो अपोजिट है उसका इंपॉर्टेंस रेजिस्टेंस लेवल के पास है। दोनों का अपने अपने इलाके में इंपॉर्टेंस है, इलाके के बाहर कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। सो, उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा और इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछिए। और इस तरह के कॉन्सेप्ट और इस तरह का आसान तरीके से आपको बहुत कम जगह बताया जाएगा, इसलिए वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।